तो मूवी के स्टार्ट में हम एक आठ साल के बच्चे को देखते हैं, जो कि काफ़ी डरा हुआ रहता था। उसे कोई चीज़ परेशान करती थी और वो हमेशा से ही डरा हुआ रहता था। उसके पेरेंट्स इस बात से काफ़ी परेशान थे। तो वो एक दिन अपने घर पर एक एग्जॉर्किस्ट को बुलाते हैं, जिनमें एक कपल होता है और एक चर्च के फादर होते हैं। इस छोटे बच्चे का नाम David होता है और उसकी एक छोटी बहन भी होती है और उस दिन उसके घर पर उसकी बहन का दोस्त भी था। उसकी David के साथ काफ़ी अच्छी फ्रेंडशिप थी। तो वो David को सुलाने ले जाता है। अब David की बहन का दोस्त उसे वहाँ लिटा कर चला जाता है। लेकिन David को फील होता है जैसे कोई उसके रूम खोलने की कोशिश कर रहा है। तभी David जाकर वॉशरूम में छुप जाता है, लेकिन उसको वहाँ ऐसा लगता है जैसे उसको कोई देख रहा है। दरअसल वहाँ पर कई सारे हाथ नज़र आते हैं, जिससे वो काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और चिल्लाने लगता है। उसकी आवाज़ सुनकर सारे फैमिली मेंबर ऊपर आ जाते हैं, लेकिन यहाँ David जो कि आठ साल का बच्चा था, काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आ गया था और अब कंट्रोल से बाहर हो गया था। वो अपने डैड की टांग पर ही चाकू से हमला कर देता है। अब मेल एग्जॉर्किस्ट उसको उठाकर नीचे लेकर आ रहा होता है, लेकिन अपने नाखूनों से वह दीवार पर स्क्रैच करता हुआ जा रहा था और यहाँ ऐसा लग रहा था जैसे उसको किसी ने पोजेस्ट कर लिया हो और उसे लाकर नीचे डाइनिंग टेबल पर लेटा दिया जाता है और फादर उसके ऊपर कुछ मंत्र पढ़ने लगते हैं। वो लोग उसको कंट्रोल में लाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उसी दौरान David के मुँह से झाग आने लगती है और वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होकर अपने आप को चौड़ा लेता है और इसी के साथ वहाँ पर बहुत बड़ा तूफ़ान आने लगता है। घर की चीज़ें टूटने लगती हैं और फादर भी गिर जाते हैं, लेकिन दोनों एग्जॉर्किस्ट ने उसको काफ़ी मजबूती से पकड़ रखा था, लेकिन वो खुद को छुड़ाने की कोशिश में था। वो खुद की बॉडी को काफ़ी अजीब तरीके से फोल्ड करने लगता है, जो कि देखने में बहुत दर्दनाक और खतरनाक है और उसको ऐसी हालत में देखकर उसकी बहन का दोस्त उसके पास आ जाता है और उसको पकड़कर कहता है कि तुम जो कोई भी हो, तुम उसकी बॉडी छोड़कर मेरे अंदर आ जाओ। यानी वो सच में David से बहुत ज़्यादा प्यार करता था। उसके ऐसा कहते ही David की आँखें नॉर्मल होने लगती है और जो भी demon David के अंदर था, वो अब David की बहन के दोस्त के अंदर आ जाता है और उसकी कंडीशन अब खराब होने लगती है। दूसरी तरफ़ जब David पोजेस था तो उसने मेल एग्जॉर्किस्ट पर भी बहुत बुरा हमला किया था और अब उसकी तबीयत काफ़ी बिगड़ चुकी थी, जिसकी वजह से उसको हॉस्पिटल ले जाया जाता है। डॉक्टर उसकी वाइफ को बताते हैं कि उसको बहुत बुरा हार्ट अटैक हुआ है, किसी चीज़ ने उसको बहुत बुरी तरीके से डरा दिया है। सब प्रे करने लगते हैं। दूसरी तरफ़ हम David की बहन के दोस्त को देखते हैं, जो अब बहुत नॉर्मल हो चुका था और अपने दोस्त के साथ काम करवा रहा था। लेकिन जैसे ही वो घर के अंदर आता है तो वो देखता है कि एक दीवार में होल हुआ हुआ है और जब वो उसके अंदर देखता है तो उसको कोई भूत नज़र आता है, जो उस पर अटैक करने की कोशिश कर रहा होता है। लेकिन वो खुद को बचा लेता है, लेकिन असल में वो बचा हुआ नहीं था, क्योंकि वाकई वो सोल David की बॉडी को छोड़कर इसके अंदर आ चुकी थी और अब वो जल्द ही इसकी बॉडी को बिगाड़ने वाली थी और पूरी तरीके से अपने कंट्रोल में करने वाली थी। वो फ़ौरन वहाँ से बाहर निकल कर आता है और पेड़ पर लटक कर चेनसो से एक पेड़ को काट रहा होता है, मगर चेनसो स्टार्ट ही नहीं हो रही होती। तभी उसको अपने कमरे की खिड़की पर एक भूत दिखाई देता है, जो कि उसे ही देख रहा था और तभी चेनसो स्टार्ट हो जाती है, जिसकी वजह से उसकी बॉडी का कोई पार्ट कट सकता था, लेकिन तभी उस चेनसो को वो नीचे गिरा देता है और उसकी जान बच जाती है और वो काफ़ी डर जाता है और अपनी कार लेकर वहाँ से जाने लगता है, लेकिन उसको रोक लिया जाता है।
उधर हॉस्पिटल में जब मेल एग्जॉर्किस्ट को होश आता है तो वो भी कहता है कि David की बॉडी को वो सोल छोड़कर अब उस लड़के की बॉडी में आ चुकी है, जो कि David की बहन का दोस्त है। वो अपनी वाइफ को कहता है कि फौरन उनको कॉल करो और उनको बताओ कि वो सोल बहुत खतरनाक है, वो उससे बच के रहे। और उसकी वाइफ जब David की बहन को कॉल कर रही होती है तो वो कॉल नहीं उठा पाती, क्योंकि वो बहुत लाउड म्यूजिक लगाकर डांस कर रही होती है ताकि उसका दोस्त अच्छा फील करे। और इसी टाइम David की बहन के दोस्त की तबीयत बहुत ज्यादा खराब होने लगती है, क्योंकि वो अपने कंट्रोल में ही नहीं था, उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि वो यहाँ खड़ा कैसे है। वो काफी वीक फील करने लगता है और जब फीमेल एग्जॉर्किस्ट की कॉल कोई नहीं उठाता तो वो काफी परेशान हो जाती है। वो फौरन ही पुलिस को कॉल करती है और कहती है आप जल्दी से David के घर चले जाएं। और अब David की बहन जिसे दूसरे आदमी के साथ डांस कर रही होती वो एक घोस्ट में बदल जाता है और उसकी शक्ल काफी ज्यादा डरावनी हो जाती है और वो उसको डराने लगता है, जिसमें वो काफी चिल्लाती है क्योंकि वो काफी डर चुकी थी और अपने दोस्त को लेकर वहां से चली जाती है। दूसरी तरफ से पुलिस भी आ रही होती है। अब David की बहन का दोस्त निकलते निकलते अपनी नाइफ से उस पर अटैक कर देता है और उसको मार डालता है और उसके कपड़ों पर काफी खून लगा हुआ था। और जब वो बाहर निकलता है तो पुलिस वाले उसको देख लेते हैं और उस लड़के की आंखें काफी चेंज थी। वो पुलिस वालों से बात नहीं करता, जिस पर पुलिस वालों से पूछते हैं कि तुम्हारे कपड़ों पर खून कैसे लगा है और उसको पकड़कर ले जाते हैं। और हम देखते हैं कि वो मेल और फीमेल दोनों ही एग्जॉर्किस्ट के साथ बैठा होता है और वो उससे कहते हैं कि हम ये देखना चाहते हैं कि तुम्हारे अंदर सोल है या नहीं, और उसको एक बाइबल देकर कहते हैं कि तुम ये बाइबल पढ़ो, अगर तुमने ये बाइबल पढ़ दी तो ये सोल तुम्हारे अंदर नहीं है, क्योंकि अगर वो तुम्हारे अंदर होगी तो वो कभी तुम्हें बाइबल पढ़ने नहीं देगी। और जब वो लड़का बाइबल पढ़ना शुरू करता है तो उन्हें पता लगता है इसके अंदर कोई सोल नहीं है, क्योंकि वो बाइबल पढ़ पा रहा था। पर इस लड़के ने एक आदमी को मारा था और इस पर केस बन चुका था और पुलिस उसको अरेस्ट करने वाली थी। लेकिन तभी वहां पर उस लड़के की लॉयर आ जाती है कि इसने उसको नहीं मारा बल्कि किसी भूत ने उसके अंदर घुस के इसको मारा है। जिस पर लॉयर कहती है कि तुम लोग प्लीज असली दुनिया में आ जाओ, आज के जमाने में कौन ऐसी बात करता है, लोग तो यही कहेंगे कि अपने सर पर से ये लोग क्राइम हटा रहे हैं, इसलिए वो औरत नहीं मान रही होती कि ये किसी डीमन या सोल का काम है। जिस पर वो एग्जॉर्किस्ट कहता है रात में आप हमारे घर आइएगा, मैं आपको खुद दिखाऊंगा कि वो डेमन है, और अगर आपको डेमन ना दिखाई दे तो आप बेशक उस लड़के को अरेस्ट कर लीजिएगा। जिस पर लॉयर कहती है कि ठीक है मैं आ जाऊंगी। नेक्स्ट सीन में हम कोर्ट को देखते हैं, क्योंकि अब उस लॉयर को भी यकीन हो गया था कि ये डेमन का ही काम है, और वो जज को बोलती है कि ये काम डीमन ने किया है। लेकिन जज उसकी किसी बात पर यकीन नहीं करता, कहता है कि ये बस फिजूल का बहाना है और उसे उम्र कैद की सजा मिलेगी। लेकिन वो एग्जॉर्किस्ट कपल कहता है कि हम उस लड़के को इनोसेंट ठहरा कर रहेंगे, क्योंकि वो भी जानते थे वो मर्डर नहीं कर सकता, इसके पीछे जरूर कोई डीमन है। अब ये दोनों इस केस की इन्वेस्टिगेशन खुद करने लगते हैं। वो दोनों उस दिन की रिकॉर्डिंग सुनते हैं जब वो लोग एक साथ डांस कर रहे थे, और उसके बाद ये लोग उस जगह जाते हैं जहां David पहली बार डरा था और उसे कोई घोस्ट नजर आया था। इनफैक्ट इस घर में एक वाटर बेड हुआ करता था। जब David उस वाटर बेड पर खेल रहा था और जंप लगा रहा था, तब अचानक से उस वाटर बेड के अंदर से किसी का हाथ आया और उसने David को पकड़ लिया और उस रूम का एक फ्लोर भी खराब हुआ हुआ था। तो वो एग्जॉर्किस्ट David की मदर को बताती है कि ये उसी गोश्त का काम है। अब वो एग्जॉर्किस्ट कपल और David की बहन उस रूम के नीचे जाते और जब वो लोग वहाँ जाते हैं तो वो देखते हैं कि वहाँ पर बहुत सारे चूहे हैं और वहाँ पर एक बहुत ही अजीब स्कल भी है। वो उनकी पिक्चर लेते हैं और फिर आकर सबको दिखाते हैं, जिस पर सब कहते हैं कि हमने आज तक ऐसा स्कल नहीं देखा। और चर्च के फादर भी कहते हैं कि मैंने भी आज तक ऐसा स्कल कहीं नहीं देखा। और तुम लोग ये बात किसी और फादर को बताओ जो कि मुझसे सीनियर हो। और जब ये दोनों किसी दूसरे फादर के पास जाते हैं तो वो इनसे कहते हैं कि मैंने ऐसा स्कल पहले कहीं देख रखा है, लेकिन वो बिल्कुल ऐसा नहीं था। फिर वो उनको अपनी कलेक्शन दिखाते हैं और दूसरे ही सीन में हम एक लेडी को देखते हैं जो किसी किस्म का मैजिक कर रही होती है, क्योंकि उसके पास कोई अजीबोगरीब टेबल थी जिस पर उसने कुछ कैंडल जलाई हुई थी और उस लड़के की भी पिक्चर उसके पास थी। वो अजीबोगरीब लेडी कोई मैजिक करती थी जिससे लोगों को हेलुसिनेशन होने लगते थे, जिससे वो पोजेस्ड हुआ लड़का डर जाता था और उसको ऐसा लगता था कि कोई और भी उसके साथ है। फिर मेल एग्जॉर्किस्ट एक डिटेक्टिव से मिलता है। डिटेक्टिव कहता है कि मैंने ऐसा स्कल पहले भी देख रखा है, जिस पर वो कहता है कि पहले भी ऐसा कोई केस था जिसमें मैंने ये स्कल देखा, जिस पर फीमेल एग्जॉर्किस्ट कहती है कि इन सब केसों में demon का हाथ है, जिस पर वो ऑफिसर उनकी कोई बात नहीं मानता और वो दोनों एग्जॉर्किस्ट वहां से चले जाते हैं। और फीमेल एग्जॉर्किस्ट वहां से वो नाइफ भी ले आई थी जिससे कि मर्डर हुआ था। जिस केस की मैं बात कर रहा हूँ उनमें दो लड़कियां थी और वो दोनों ही मारी गई, लेकिन उनमें से सिर्फ एक की ही बॉडी मिली और वो तीनों मिलकर उस जगह पर जाते हैं जहां ये सब कुछ हुआ। और मिट्टी को छूने पर फीमेल एग्जॉर्किस्ट पास में चली जाती है, जहां वो देखती है वो दोनों फ्रेंड थी और एक फ्रेंड ने ही अपनी दूसरी फ्रेंड का मर्डर कर दिया था क्योंकि उसके अंदर demon आ चुका था। और जिस फ्रेंड ने मर्डर किया था फीमेल एग्जॉर्किस्ट बिल्कुल उसी की तरह एक्ट कर रही थी क्योंकि वो सारी चीज को रिवाइज कर रही थी। फीमेल एग्जॉर्किस्ट भागने लगती है और भागते भागते वो बिल्कुल किनारे पर पहुंच गई थी और नीचे पानी ही पानी था। वो फौरन वहां पर रुक जाती है, लेकिन तभी नीचे से कोई डरावना सा हाथ आता है और उसे नीचे की तरफ खींचने लगता है, पर तभी वहां पर उसका हस्बैंड आकर उसको बचा लेता है। वो फीमेल एग्जॉर्किस्ट अब अपनी सेंसेस में आ चुकी थी और वो अपने पति से कहती है कि जिस लड़की की बॉडी नहीं मिल रही वो इसी नदी के अंदर है और उस लड़की की बॉडी को निकाल लिया जाता है। यानी कि अब ये केस भी खत्म हो गया था, जिससे हम व्यूअर को पता लगता है कि फीमेल एग्जॉर्किस्ट के पास अच्छी एबिलिटी थी। और अब ये दोनों हॉस्पिटल आते हैं और उस लड़की की बॉडी भी वहीं पर थी। तो फीमेल एग्जॉर्किस्ट उसके पास जाती है और उसका हाथ पकड़ती है ये पता लगाने के लिए कि ये सब कैसे हुआ। तभी उसको अपने सामने एक गुफा दिखाई देती है जो कि काफी डार्क थी और उसे वहां पर सारे काले जादू का सेटअप नजर आता है और वहां पर वही औरत थी जो काला जादू कर रही थी। David की बहन के दोस्त पर वहां फीमेल एग्जॉर्किस्ट का चेहरा भी देख लेती है जो काफी अजीब थी। वो उससे कहती है कि ये सब तुम क्या कर रही हो, लेकिन इससे पहले कि वो औरत उसको कोई जवाब देती, रियल वर्ल्ड में कोई डेड बॉडी उस फीमेल एग्जॉर्किस्ट पर अटैक करने आ रही होती है, जिस पर उसका हस्बैंड कहता है कि छोड़ दो।
उसका हाथ और उसका इमेजिनेशन बंद कर दो और फीमेल एग्जॉर्किस्ट को ऐसा करना पड़ता है। फिर मेल एग्जॉर्किस्ट को एक बुक मिलती है, जो कि उनके जूनियर ने उनको दी थी, जिस पर लिखा हुआ था कि कैसे ये लोग ब्लैक मैजिक कर रहे हैं और उन विचेज या उन औरतों को कैसे मारा जा सकता है, जो कि ये ब्लैक मैजिक कर रहे हैं। वो एग्जॉर्किस्ट को पढ़ने लगता है, तभी उसको एक विजन आता है कि कोई घोस्ट और वही डेड बॉडी उस पर अटैक करने वाले हैं। उसके हाथ में नाइफ होती है और वो वापस से उन पर ही अटैक करने लगता है कि तभी उसका हाथ उसका जूनियर पकड़ लेता है और कहता है कि तुम अपनी वाइफ को ही मारने जा रहे थे। यानी कि उसको जो विजन आ रहे थे वो डेमन ही दिला रहा था, ताकि वो अपने ही हाथों से अपनी वाइफ को मार डाले, क्योंकि उसकी वाइफ से डीमन के ऊपर बहुत बड़ा खतरा था। उसके बाद वो फीमेल एग्जॉर्किस्ट उस सीनियर फादर से मिलने के लिए आती है। फादर उसको एक बुक दिखाते हैं जिसके ऊपर किसी बच्चे की फोटो लगी हुई थी और वो उससे कहते हैं कि एक विच है जिस पर फीमेल एग्जॉर्किस्ट कहती है कि ये आपने मुझसे पहले क्यों नहीं बताया, जिस पर वो कहता है क्योंकि ये मेरी ही बेटी है। फिर फादर उसको एक केव में ले जाता है जिसको वो पहले अपने विजन में देख चुकी थी और वहां पर एक चुड़ैल भी होती है जो कि ब्लैक मैजिक कर रही थी, जो कि उसी फादर की बेटी थी। फिर अचानक से हम देखते हैं कि वो विच ऊपर आती है और अपने फादर को ही मार देती है। और ये फीमेल एग्जॉर्किस्ट के पास अच्छा मौका था क्योंकि उसके सामने वो टेबल थी जिस पर वो चुड़ैल ब्लैक मैजिक करती थी। ये फीमेल एग्जॉर्किस्ट उस टेबल को गिराने के लिए जाती है, लेकिन वो टेबल भारी होने की वजह से उसको गिरा नहीं पाती और इतनी ही देर में वो विच आकर उस पर अटैक करने लगती है और वो अपनी जान बचाने के लिए भागने लगती है। तभी उसका हस्बैंड यानी कि वो मेल एग्जॉर्किस्ट भी आ जाता है और अपनी वाइफ को फील करके वो समझ जाता है कि ये कहाँ पर है और वो बेसमेंट का दरवाजा तोड़ने लगता है और वो नीचे फीमेल एग्जॉर्किस्ट बहुत मुसीबत में होती है। वो वहां से भाग रही होती है लेकिन उसको रास्ता नहीं मिल रहा होता। तभी उसको अपने सामने मिरर नजर आता है और वो खुद को ही हर जगह देख रही थी और तभी वो विच आकर उस पर चाकू से अटैक करने लगती है। फीमेल एग्जॉर्किस्ट उसको पत्थर मारती है और वहां से भाग जाती है और अब वो विच उसके हस्बैंड के पास जाती है उसकी वाइफ के रूप में और उससे अपने कंट्रोल में कर लेती है। और दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि David की बहन का दोस्त काफी बीमार था क्योंकि उसको चैन में बांधा गया था और सबसे अजीब बात ये थी कि उस पर एक मर्डर का इल्जाम था और दूसरा ये कि उसमें कोई सोल बार बार आ रही थी और उसकी बॉडी यहाँ पर काफी अजीब तरह मूव करने लगती है। तभी उसकी तबीयत बिगड़ने लगती है। दूसरी तरफ विच उस मेल एग्जॉर्किस्ट को ऑर्डर देती है कि हथौड़े से अपनी बीवी को मारने जाओ और मेल एग्जॉर्किस्ट पूरी तरीके से उस विच के कंट्रोल में था तो वो हैमर लेकर अपनी बीवी को मारने जा रहा होता है, लेकिन तभी उन्हें पूरा वक्त याद आ जाता है जब वो अपनी बीवी से पहली बार मिला और उन्हें सब याद आ जाता है कि वो अपनी बीवी और अपनी फैमिली से कितना ज्यादा प्यार करता है और वो नॉर्मल होने लगता है और हथौड़ा लेकर सीधा उस टेबल की ओर बढ़ता है जिस पर वो चुड़ैल ब्लैक मैजिक किया करती थी और वो उस टेबल को तोड़ देता है और यहाँ पर वो मेल एग्जॉर्किस्ट बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है और वो विच भी काफी वीक होकर मर जाती है। दूसरी तरफ David की बहन का दोस्त भी अब बिल्कुल ठीक हो चुका था क्योंकि वो सोल जो कि वो चुड़ैल कंट्रोल कर रही थी वो उसकी बॉडी से निकल जाती है और सारा ब्लैक मैजिक का असर खत्म हो जाता है। और अब हम लास्ट सीन में देखते हैं कि David की बहन काफी परेशान होती है क्योंकि कोर्ट में ये बताया जाता है कि उसके दोस्त को पाँच साल की सजा हो रही है, क्योंकि कोर्ट अभी भी इस बात पर बिलीव नहीं करती कि कोई डेमन ऐसा कर सकता है। David की बहन के दोस्त को जेल होने के बावजूद भी David की बहन उससे शादी कर लेती है और वो उससे जेल में मिलने भी जाया करती थी और बाकी केस भी सॉल्व हो चुके थे। वो सारे डीमन जो लोगों की बॉडी में आकर लोगों को तंग किया करते थे, वो अब मारे जा चुके थे और ब्लैक मैजिक का असर भी खत्म हो चुका था और इसी के साथ ये मूवी यहाँ पर एंड हो जाती है।